नमस्कार दोस्तों, crescent education classes में आप सभी का स्वागत है, उम्मीद करते हैं, आप सभी लोग स्वस्त हैं, और अच्छे preparation दोस्तों आपके चल रही होगी, उत्रा करनल्टी 2024 की, आश्रा करते हैं, हमारी series भी दोस्तों आपको बिल्कुल मदद कर रही होगी, इसमें, academic aptitude की दोस् क्योंकि आपके concept building होगी, concept आपके clear होंगे, और MCQ भी सही होने लग जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे बचे पूसते हैं, कि सर मेरे MCQ गलत हो जाते हैं, तो इसका current दोस्तों यही है, class आप पूरी नहीं देखते हैं, अब नई series दोस्तों हमने start कर दी, इसका पहला part भी upload कर द आगेंगे, तो आज है दूसरी class, इससे पहले हमने class upload कर दी है, जिसमें हमने आपको बाल विकास बताया था, उसके बाद बाल विकास के अध्यन की विदियां बताई थी, बहुत महतुपूर्ण विडियो है, जरूर देख लेना है कि important topic है, और आज भी दोस्तों एक और important topic देकर आए हैं, जिसमें बाल विकास के तरगत हम पृती एवं विकास का क्या concept है, विकास की क्या वस्ताए होती, उसके सिद्धान, इनके बारे में दोस्तों जानेंगे, एक इसा important topic जिससे ज़्यादा तर दोस्तों आपके MCQ आने की संभावने रहती है, तो चलिए दोस्तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं, बाल विकास के भाग दो में, सबसे पहले हम पढ़ेंगे अभिवर्दी और विकास, सबसे पहले जानेंगे विकास क्या है, यानि की development क्या है, तो विकास दोस्तों एक सार बहुमिक प्रक्रिया है, यानि की दोस्तों एक universal process है, जो की ज विकास केवल शारिक विर्दी की और को ही संकेत नहीं करता है, यानि कि विकास का संबंद केवल शारिक विर्दी से ही नहीं है, बलकि इसके अंतरगत सभी शारिक, मानसिक, समाजिक, समेगात्मक परिवर्तन समलित होते हैं, जो कि गर्वकाल से लेकर मिर्त्यू परंतक निरंत प्रकट होते रहते हैं, कई लोग विकास को केवल शारिक विर्दी से ही संबंदित करते हैं, वो मानते हैं कि शरीर में जितनी विर्दी है वही आपका विकास है, लेकिन ये केवल इसका एक पार्ट है, विकास इससे कई उपर है, तो विर्दी विकास का ही एक भाग है, शारि एक विद्धी भी उसका एक भाग है तो विकास के अंतरगत सभी तरह के परिवर्टनाते हैं चाहे वो शारिक हो, फिजिकल हो, मेंटल हो, सोशल हो, इमोशनल चेंजिस हो जो की कंटिनिसली दोस्तों आप एर होते रहते हैं मनुश्य में जब तक की वो उसकी मिर्ट्यू नही भी बोला जाता है, यानि कि स्रीज ऑफ ग्रैजूल चेंज्ज यहां पर आपको परिवर्टन हैं दोस्तों एक सिक्वेंसल प्रॉसस में देखने को मिलेंगे, यानि कि विकास हमेशा है किसी ना किसी सिक्वेंस का दोस्तों अनुकरम या उसका अनुसरन दोस्तों करता है, इसी के परिणाम सुरू विक्ती में नवीन विसेस्ताओं का हमेशा उदे होता है और पुरानी विसेस्ताओं की शमापती हो जाती है, यानि कि न्यू करेक्टरस्टिक्स इसमें इमर्ज होती है और जो ओल्ड करेक्टरस्टिक्स होती है वो डिसिपेर हो जाती है, इसके अ मिसा क्या है कर्मिक परिवर्तनों की शिंकला है इसके अलावा अब हम जानेंगे विकास और अभी वृद्धी की जो महतुपून definition है जो अलग-लग मनोविज्यानिकों के द्वारा दी गई है जिनका दोस्तों exam माने की संभावने मैं बहुत रहती है सबसे पहले मुन्रो की definition वो simply कहते हैं विकास परिवर्तन शिंकला की भावस्ता है जिसमें बच्चा भून अवस्ता से प्रौड अवस्ता तक गुजरता है तो विकास परिवर्तन शिंकला की वही अवस्ता है इसके अलावा विकास विक्ती में नवीन विस्ताओं एवं योगिता को प्रस्पुटित करता है यानि कि विकास development reveal करता है new characteristics and abilities in a person विकास विक्ति में नवीन विसेस्ताओं वो योगिता को प्रस्फटित करता है यह हलाओ की क्या है दोस्तों definition इसके बाद बात करेंगे अभिवर्थी यानि कि ग्रोथ क्या है अब तो ग्रोथ शरीर वो उसके अव्यों में होने वाला मात्रात्मक परिवर्थन है मात्रा में जितना परिवर्थन हो रहा है basically क्या है quantitative change in a body and its component is known as growth तो जितना आपको मात्रात्मक परिवर्थन देखने को मिलेगा कि किसी मनुष्य की लंबाई सरीर की लंबाई कितनी हो रही है उसकी height कितनी बड़ी उसका weight कितना बड़ा जिसको आप measure कर सकते हैं मापन कर सकते हैं वही आपकी क्या है अभिवर्थी है Frank ने simply क्या बोला है कोस की गुणात्मक बिवर्थी ही अभिवर्थी है यानि कि cellular qualitative growth ही उन्हों के द्वारा growth बोली गई है कुछ important definition जिनको जानेगे इसके अलावा जो हलौक है स्रीमति हलौक ने भी दोस्तों बहुत विकास की दिशा में बहुत कारी किया इसमों बहुत ज़्यादा शोक किये और इनके द्वारा दोस्तों simply बोला गया कि जो विकास है उसमें चार परिवर्थन सामिल है सबसे पहले विकास में आकार में परिवर्थन होता है अनुपार में परिवर्थन होता है पुराने चिन्नों का लोप होता है नए चिन्नों का उदे होता है वहाँसान है, change in size, change in proportion, disappears of old features, disappearance of old features and acquisition of new features. तो आकार में परिवर्टन होता है, अनुपार में परिवर्टन होता है, पुराने चिन्नों का लोप होता है, ने चिन्नों का उधे होता है, इन्होंने चार परिवर्टन दोस्ते समें सामिल की हैं. अब बात करेंगे दोस्तों अभी वर्दी की क्या विसेशता हैं, इसके बाद विकास की क्या विसेशता हैं, और इनके बीच में दोस्तों जो अंतर हैं, उनको साम जेगें. सबसे पहले अभीवर्दी की क्या विसेस्ता है देखिए अभीवर्दी हमेशा क्या होती है मातरात्मक होती है यानि कि क्वांटिटिटिटी होती है विकास गुणात्मक भी होता है मातरात्मक भी होता है इसके अलावा अभीवर्दी मद्य किसोरा वस्तक तक चलती है यानि कि अभी विर्दी केवल शारिक परिवर्तनों को विक्ति करती है जब कि विकास में सभी तरह के परिवर्तन समलेत होते हैं, चाहे शारिक हो, चाहे मांसिक हो, सम्वेगात्मा को, सामाजी को, सभी तरह के परिवर्तन दोसस में होते हैं, अभी विर्दी केवल शारिक परिवर्तन वसना में सुधार से संबंदित हैं, यानि कि structural improvement से ये संबंदित होती है, structural में कितना improvement है, उससे दोससे संबंदित है, जबकि आपका विकास और structure और function, यानि कि कारे से भी संबंदित है, ठीक है, इसके बाद map का विसे, देखी ये क्या है, subject of measurement, basically आप इसको क्या कर सकते हैं, measure क कर सकते हैं, जबकि विकास का आपके बल मुल्यांतन कर सकते हैं, यानि कि आप उसका evaluation कर सकते हैं, इसके अलावा, विर्दी वाता वरंड पर निर्भर करती है, जो विर्दी है, वो वाता वरंड कर दोस्तों बहुत ज़्यादा निर्भर करती है, growth depends on the environment, environment पर दोस्तों कर कर ठीक है इसके बाद अभीवर्दी की विसेशता है और क्या है अभीवर्दी हमें सब विकास के बाद होती है यानि कि विकास पहले होता है फिर अभीवर्दी होती है इसके अलावा जो अभीवर्दी है वो लेखिये होती है यानि कि लीनियर होती है और जब कि विकास दोस्तों आप डिरेक्टली देख सकते हैं, बहुत किसी की हाइट बढ़गी है, आप साब साब देख सकते हैं, लेकिन विकास है, उसको आपके एवल experience कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, ठीक है, तो विकास की विसेश्था हैं क्या हैं दोस्तों, जैसे कि ये मातरात्मक और गुनात्मक है ये जीवन परियन चलता है, सभी प्रकार के दोस्तों से परिवर्टन सामिल होते हैं, शारिक, मानसिक, सामेजग, समेगात्मक, मनोगत्यात्मक, ये सभी दोस्तों सके दर्गत सामिल होते हैं, विकास की विसेश्थाओं में विकास हमें साइक्रित होता है, क्योंकि ये सभी केवल वातावरंट पर निर्वा करती है, so it depends both environment and life विकास रस्नात्मक और विनाशात्मक दोनों हो सकते हैं, विर्दी केवल रस्नात्मक होती है, विकास अभी विर्दी से हमें साथ पहले होता है, विकास वर्तुलाकार होता है, जब कि विर्दी रेखी होती है, विकास को गेवल अभाव किया जा सकता है, इसके बाद जो हल्लॉक है, हल्लॉक के द्वारा विकास को गुणात्मक परिवर्दन कहा गिया है, जब कि विर्दी को उनोंने मात्रात्मक परिवर्दन बोला है, इसके लावब जो विकास है ना संचे करना जोड़ना जोड़ना तो विकास हमें सा जुड़ता चला जाता है ठीक है विकास एक एक इक रिप्रटी है जो कि हल लॉक के द्वारा बोला गया है जैसे हमने बताया development is a integrated process अब दोस्ता हम जानेंगे विकास के रूप के बारे में यानि कि forms of development किस किस तरह के विकास होते हैं क्योंकि अभी दोस्ता हमने बता है there is a various kind of development तो उनकी forms के बारे में जान लेते हैं सबसे पहले जानेंगे शारिक विकास शारिक विकास का मतलब यह है कि जितने भी हमारे physical development होते हैं ठीक है जैसे कि इसमें क्या के include है इसमें केवल शारिक विकास भी समब लेता है ठीक है तो जैसे सूक्ष्म और स्थूल कौसल है यानि कि macro and micro skills है शारिक अनुपाद है आकार गतिक कौसल ठीक है यानि कि motor skills उचाई भार मांस प्रेसिया नायु मंडल हड़ियां र फिर जितना भी आपका शरीर है शरीर के जो भी component है उनके विकास से इसका संबंद होगा ठीक है इसके बात करेंगी मांसिक विकास से तो मांसिक विकास में दोस्तों क्या आएगा कि जो आपकी mental development आएगी ठीक है जिसमें thinking आती है चिंतन तर्क कल्पना समस्या का समाधान जि परंपरा नियम उन से संबंदी जो आपका विकास होगा वो इसकी स्ट्रेणिम आएगा समिक आत्मक विकास यानि कि जो आपके संब्वेग है उनके विकास से संब्दीत है यानि कि जो आपके संब्वेग है जैसे प्रेम क्रोन भै इनके सब्दों से संब्दीत है ठीक है न का स्पस्तदा का विकास, ठीक, लिखना, ये सब दोस्ता आपके आएंगे psychomotor development. submitting विकास, आपका भासाकोस, विचार, भासा, ठीक. सौंधरातमक विकास यह नहीं कि सौंद्रात्मक भाव, aesthetic development, ठीक है, आपका aesthetic sense, art, कला का विकास, यह सब इसके इंतर गताएंगे, ठीक, तो यह तो होगे दोस्तों, विकास के विभिन रूप, अब बात करेंगे, बालक विकास से संबंदित महतुपूर मानिता, देखे, अलग-लग जो psychologist से मानते हैं, कि बालक विकास की, अलग-लग दोस्तों, बालक विकास को प्रभावित करने वाले अलग-लग कारक है, ठीक है, तो उनके हम, जो कुछ मानिता हैं, जो यह आपर दी गई है, उनके बारे में, दोस्तों आपकी हरेडिटी से ज्यादा एफेक्ट होता है, अब वियावारवादी सिद्धान्त है, वियावारवादी सिद्धान्त के मानिता वाले जो प्रमुक प्रतिपादक हैं, वो है जेवी वाटसन और बीएफ इसकिनल, अभी मानते हैं कि दोस्तों, जो पर्यावरण के कारक हैं, वो बालक के विकास में साहिक होता है, यानि कि उनका ज्यादा एफेक्ट परता है बालक के डिवल्लमेंट, यानि कि जो आपका एंवार्मेंट है, वो क्या है बालक के विकास में सबसे ज्यादा एफेक्ट करता है, यानि कि विकास में इंद्रिय अनुपतियों का गहरा प्रभाव परता है, यानि कि जो sense experience है it has a deep impact on the development basically जो इंद्री अनुबती का मतलब है जिनको हम देख रहे हैं हमारे प्रावन में जो भी चीजे हैं जो भी जिसको भी आप जिस पर आपका गहरा प्रभाव पढ़ड़ा है या फिर basically उनका आपके प्रभाव पढ़ड़ा है वही आपके विकास को भी प्रभावित करते हैं तो इंद्री अनुबतों का गहरा यहां पर प्रभाव है इसके बाद अगला आता है संग्यानता विकास संब्दी मानिता यानि की cognitive development अब इसके प्रमुक परतिपादग है जीन प्याजे यह मानते हैं कि वही आपके विकास को सरवादिक प्रभावित उसकी मानसिक प्रक्रियाएं करती है तो development को सबसे ज़्यादा influence करती है mental activity यह मानते हैं मानसिक क्रियाएं सबसे ज़्यादा विकास को प्रभावित करती है इसके बाद अगला है सामाजिक सांस्कृतिक विकास संबंदी मानेता है ये लेव गायगोर्सकी का दोस्तों सिद्धानत है ये एक तरह की नवीनतम विचारधारा है दोस्तों बाल मनुविग्यान के छेतर में और ये सिंप्ली मानते हैं कि बाल विकास में सामाजीक और सांस्कृतिक कारकों की महतुपूर्ण घुमिका है तो सामाजीक और सांस्कृतिक कारक यहाँ पर ज्यादा important role play करते हैं in development of child इसके बाद दोस्तों आगला आता है विकास की सिध्ञानत हैं उसमें दो सक्वादा है मनुश्यक मामल में निष्चित мॉडल का हमेशी क्या करती है प्रक्रियक करती है Cephelo Caudal Sequence Cephelo Caudal Sequence यानि simply बोलता है कि पहले सिर का विकास होता है फिर उसके बाद पेरो का विकास होता है यानि कि विकास की दिसा हमेसा क्या होती है सर से स्टार्ट होती है फिर धर्ड में और फिर इसका और नीचे को दोसने बढ़था चला जाता है ठीक तो विकास हमेशा क्या होगा सिर्थ से स्टार्ट होगा फिर पैर तक जाएगा ठीक है तो इसको इसलिए सीर्सगामी या फिर इसको आप अनुदहदरी या फिर लंबातमक भी दोस्तों कह सकते हैं या बिसिकली वर्टिकलर और लॉंगिटूडनल विकास भी इसको बोला जा सकता है ठीक है तो यह दोस्तों यहां पर इसका फिगर देख लीजिए तो कैसे होगा दोस्तों ने जो विकास की दिसा होगी आप बच्चे का देख सकते हैं सर है यह सर से दोस्तों क्या हो रहा है नीची की और को चलता चला जा रहा है इस सर से क्या होता है पैर की सबसे पहले रीट की हड़ी का विकास होता है and then उसके बाद बाहर की हड़ी को विकास होता चला जाता है इंदर से प्रारंम होता है, फिर बाहर की और को विकास इसमें होता चला जाता है, जिसे की पहले रीट केहडी का विकास होगा, फिर बुजाओðओं का विकास होगा, ठीक है, निकट से दूर का सिध्धान भी इसको बोलते है, या फिर इसको अद्योगामी सिध्धान भी दोस्तों इसको बोलाता है progressive principle भी दोस्तों इसको बोला जाता है ठीक है इस principle के according अगर आप figure देखेंगे तो इस तरह से दोस्तों आप देख सकते हैं विकास की दी साब देख सकते हैं अंदर से भार के हो इसका मतलब है कि पहले हाथ का विकास होगा फिर उसके बाद उंगलियों का विकास होगा हाथ का विकास होगा फिर इंगलियों का विकास होगा पहले पैर का विकास होगा फिर इंगलियों का विकास की दिसा आपको यहां पर देखने को मिल लिए इसके बाद दोस्तों जो अगला आता है करमिक विकास के बाद वो आता है दोस्तों सामाने से विसिस्ट विकास विकास दोस्तों में से क्या होता है जनरल टू स्पेसिफिक होता है पहले क्या होता है विकास जनरली तोर पर होता है फिर specific दिसा में होने लग जाता है जैसे उधारण के लिए बालक जब बच्चा जब पैदा होता है उसके बाद जो बोलना सीखता है तो आपसे समझना है कि यहाँ पर जो विकास है वो पहले सहमानी होता है फिर विसस्ट किता की और को बढ़ता चला जता है इसके बाद अगला आता है परारणिमिक वर्सों में तेज बिकास का सिद्दान दिया है कि जब आपकी बालक की जो शुरुवाती अवस्थाइं होती है महापर जो विकास है बहुत तीजी से होता है जिसे कि सहस्व अवस्ता है महापर विर्दी और विकास बहुत तीजी से होता है जीवन के प्रार्मिक वर्षों में शारिक विकास हो जाहे बहुत दीजी से होता है इसका मतलब यह है कि कुछ अवस्ताओं में विकास बहुत इसके बाद अगला आता है सतत विकास और निरतर विकास का सिद्दान, यानि कि विकास हमें से पंटीनिस होता है, लगातार जारी होता है, इसके बाद विकास की विभिन्द गती का सिद्दान, यानि कि सरीर के विभिन्द वे अंगों के लिए विकास की जो गती होती है, वो यानि कि principle of interrelated development basically interrelated का मतलब यह है कि एक का विकास अच्छा होगा तो दूसरे का भी अच्छा होगा यानि कि अगर किसी का सारी विकास अच्छा होगा तो उसका बौधिक विकास भी अच्छा होगा किसी का सामाजिक समेगात्मक विकास अच्छा है तो फिर उसका क्या होगा, बादिक विकास भी अच्छा होगा, बैसिकली आप इसको इस तरह से रिलेट कर सकते हैं, यानि कि अगर किसी एक आस्पेक्स का विकास अच्छा होता है, तो दूसरे का भी विकास अच्छा ही होता है, इसी तरह से हम इसको समझ सकते हैं, तो इसको लात अगला आता है दो भवविश्यवाने का सित्ना यानि की principle of predictability यानि की विकास को predict कर सकते हैं उसके सम्मंद में भवविश्य वाने कर सकते हैं कौन सी वस्ता में कौन सी कूण से लक्षन पर आपत होंगे वह पता लगा सकते हैं इसके बाद संचया और आवर्ती का सिद्दान संचय कारती क्या होता है दोस्तों जोडते जाना यानि कि विकास क्या होता है और इसके अलावे विकास में दोस्तों आवर्ती भी देखने को मिलती है यानि कि किसी विशेष अवस्था में कोई कुण है अगर विक्सित ह तो वो कुसी अन्य वस्ता में भी देखा जा सकता है, जिसे कि अगर सहस्वा वस्ता में आत्रिम होता है, तो यही गुण किसोरा वस्ता में भी देखा जाता है, यानि कि उसका क्या हो रहा है, आवर्ती हो रही है, यानि कि रिपीटेशन हो रहा है, तो इसको हम बोलेंगे कु कौन करता है, वंशानुकरम करता है या वातावरन तो यहाँ पर simply है कि जो विकास है, विकास को वंशानुकरम और वातावरन दोनोग परभावित करते हैं, दोनों की अंता करिया का दोस्तों विकास परिदेनाम होता है, या basically आप simply कहें कि जो principle है जो विकास है, अगला आएगा दोस्तो परिपक्वता एवं अधिगम की अंताक्रिया का सिदान, बिसिकली ये सिदान जी कहता है, कि परिपक्वता और अधिगम आपस में इंटरक्शन करते हैं, यानि कि अगर कोई बालक है और परिपक्वता नहीं है, तो फिर आप उसको कुछ चीजों में विसेश चीजों में उसको अपदिगम नहीं करवा सकते हैं, जैसा आट मा के बालक है, आप सको तैना नहीं सिखा सकते हैं, या फिर इसको विक्ति के विकास का सिदान बोलता है, यानि कि जो आपका विकास होता है, इंडिविजल डेवलमेंट होता है, ठीक है, यानि कि बालक और बालिका में है, इनमें जो विकास होता है, इनमें बहिदात्मक विकास होता है, बेसिकली बहिद करता है विकास, बालक और बालिका में, लड़कों की तुलिना में लड़कें क्या होती है, ज्यादा परिपक्ष और जल्दी परिपक्ष होती है, ठीक, इसके बाद अगला है वर्तुलाकार बनाम रेखे प्रगति का सिदान बेसिकली ये कहता है कि जो विकास होता है उसकी जो दशा होती है वो हमेशा वर्तालुकार होती है मतलब कि स्पाइरल होती है हमेशा विकास क्या होता है वो वर्तुलाकार में होता है ठीक है ये सीधा रेखी नहीं होत यह आगी की और को पगड़ती करता है फिर विकास में वर्तुलाकार नमुने पीछे की और को गुमा होता है फिर आगी की और को पगड़ती होती है इस तरह से क्या होता है विकास चलता रहता है पहले कभी जैसा है आगी को गया पगड़ती करी फिर पीछे को गुमा फिर आग of integration, basically क्या होता है, संपूर्ण अंग का पहले विकास होता है, फिर अंग के भागों का विकास होता है, ठीक है, जैसे कि पहले पूरे हाथ का विकास होगा, फिर उसके बाद इंगलियों का विकास होगा, पूरे पाउं का विकास होगा, फिर उसके बाद उसके इंगलियों का व फॉलो कर रहा है, हलंकि अलग-लग मनुश्यों का विकास होगा, वो अलग-लग तरीके से होगा, अलग-लग गती से होगा, लेकिन जो मॉडल है, वो है सिर से प्यार, अब हम बात करेंगे दोस्तों, बाल-विकास की अवस्ताओं के बारे में, बाल-विकास की जो अवस्ताओं वाला बताते हैं फिर specifically किस मनवग्यनिक ने कौन से अवस्ता दी है उनके बारे में बताएंगे तो बाले विकास की क्या क्या वस्ता है सबसे पहला आता है दोस्तों पूर प्रसुतिकाल दोस्तों क्या होता है गर्व धारन से लेके जरम तक का जो समय होता है इसको हम पूर प्रसुतिकाल बोलते हैं ठीक है अब ये भी तीन भागों में होता है ठीक basically जो पूर प्रसुतिकाल है ये 270 से 280 जनम तक चलता है ठीक है अब जान लेकिते हैं खूड़सा गर्वावस्ता के बारे में इसमया जो गर्वस्त बोलते है ठीक है जो कि आपका दो महाँ से लेके जनम तक चलता है इसमें तीन महीं तक जह हात होते हैं वो पैरों की अफिक्शाखत लंबे होते हैं ठीक है अच्छा अब इसके लावब जो गर्भस्त बाला की उनकी क्रियाएं को हम फिटल एक्टिविटीज बोलते हैं फिटल एक्टिविटीज ठीक हैं तो दो माह से लेके जन्म तक का जो कालोगो शुकुत दोस्तों क्या बोलेंगे यह सहस्वावस्ता, सहस्वावस्ता क्या होती है जन्म से लेके दो वर्सक की अवस्ता अब इसमें भी भेध हैं कई मनोवग्यानि के मानते हैं कि सहस्वावस्ता जन्म से लेके 10 से लेके 14 दिन तक होती है जो अग्सकों नहीं मानेंगे तो उनके लिए सहस्वावस्ता, बच्वान अवस्ता एक ही है, जो मनविध्यनिक इसको अलग-लग मान रहें, तो फिर उनके univers ж्विकार रकिया है, कि भाई सहस्वावस्ता है वह जरम से लेक्ट 10 से चौरज़त की अवस्ता है। shines on कि बात करेंगे, जो कि सहस्वा वस्था को जरम से 14 तक की पिद कमाते हैं, तो बैसिकली पिट ईक होगी, ठीक है अब बालिकाओं में दोस्तों ये चलती है दस वरस्ता तीन से दस वरस्ता बालक में चलती है तीन से लेके बारा वरस्ता ठीक है तो बालिकाओं तीन से लेके दस वरस्ता तक मतलब उनकी बाले वरस्ता चलती है और बालकों में तीन से लेके बारा वरस्ता ठीक है अब इसको भी दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, एक होती है प्रारमिक बाले वस्ता, एक होती है उत्तर बाले वस्ता, प्रारमिक बाले वस्ता क्या होती है दोस्तों वो चलती है तीन से लेकर छे वस्ता, तीन से लेकर छे वस्ता क्या वस्ता होती है दोस्तों जिसको हम बोल स्था-फार्रविषण याउस्टत शत्तरशम होते हिए, इसके बाद, अगले आती है उत्तर वाल्य वस्ताह का मतलब भीकाओ संद्राइब 3 여bt है, या при-adlosence भी इसको बोलते हैं, प्राक किसोर वस्ताह बालिकाओं में दोस्ताही चलती, 11 से लेके 13 वर्स तक, 2 बालक में 12 से लेके 14 वर्स दिसके बाद दोस्ता अगले हाती है प्रारंभी किस्वरा वस्ता, प्रारंभी किस्वरा यानि कि early adolescence तो ये 13 14 funciona तो लेके 17 वर्स तक दोस्तने चलती है. और इसमें सारिक और मांसिक विकास क्या होता है अधिकतम होता है प्रार्णभी किस वर अवस्ता ठीक इसके बाद अगली आती दोस्तों लेटर एडलोसेंस यानि कि परवर्थी किस वर अवस्ता ये 17 से 19-20 वर्स तक चलती है ठीक है बालिक हो चाहिए बालिका हो दोनों में एक है हिसाब किताब ठीक तो यहां पर दोस्तों क्या होते हैं बालक सारिक और माज़ी करूप से स्वर्णतर होना चाहते हैं ठीक है इसके बाद अगली आती है प्रारणभिक वैस्थ का अवस्ता यानि की अडली अडल्टूट तो यह चलती है आपकी 21 से लेके 40 वर्स तक की अवस्ता इसके बाद फिर आती है मद्य अवस्ता वो चलती है चार से लेके कोल ने क्या क्या दिए देखे सबसे पहले मानते हैं जनम आवस्ता वह मानते हैं जीरो से लेके दो वर्स प्रानभी बाली आवस्ता मानते हैं दो से लेके पांच वर्स मद्य बाले आवस्ता यह मानते हैं बालक के लिए लगे बालिका के लिए लगे छैसे बारा और छैसे दस बहुत आसान है इसके बाद अगला देखेंगे पूरो की सोरा वस्ता यानि कि प्री अडलोसेंस बालक में मानते हैं 13 से लेके 14 बालिका में 11 से लेके 12 ठीक है फिर इसके बाद प्रारंबिक की सोरावस्ता यानि की early adolescence ये बालक में मानते हैं 15 से लेके 16 और girls में मानते हैं 12 से लेके 14 फिर इसके बाद ही बानते हैं middle adolescence ये मद्धी की सोरावस्ता बालक में 17 से 18 बालिका में 15 से 17 उत्तर की सोरावस्ता बालक में 19 से 20 और फिर बालिका में 18 से 20 यानि की उत् तो यह दोस्ता है कोल के अनुसार विकास की अवस्ता है अब हम दोस्तों बात करेंगे कुछ सामान्य वर्गी करण की वैसे सामान्य वर्गी करण दोस्तों मैं आपको बता चुका हूं लेकिन हम इसमें जो इंपोर्टिंट जो दिये गए हैं वर्गी करण उनके बारे में थोड़ से जाएँ इसके लावा रॉस मानते हैं सैस्वा वस्ता एक से लेके तीन वर्स पूरु बाली अवस्ता मानें तीन से च्छे उत्तर बाली अवस्ता च्छे से बारा और किसोर अवस्ता बार से ठारा ध्यान रखता कि सामने वर्गेर्ण में केवल किसोर अवस्ता तक ही देखेंगे इसके अलावा हल्लॉक है, हल्लॉक मादने गर्बा वस्ता, गर्बधान से लेके जर्म तक, फिर सहस्वा वस्ता बोलता है, जर्म से लेके दो सप्ता तक, अब ये बच्पना वस्ता मानेंगे, तीसे सप्ता से लेके दो वर्स तक, पूरी बाले वस्ता, तीन से लेके छे वर् तक फिर दोस्तें इसमें आपका आएगा वह संदी वह संदी यानि कि 12 से लेके 14 वर्ष तक ठीक है फिर pre-adlusions 13 से 14 मद्यावस्थ तेरा से लेके 17 वर्ष तक उत्तर किसवर वर्ष तक 18 से लेके 21 वर्ष तक इसके अलावा प्रोडा वस्ता 21 से लेके 40 वर्स, मद्य वस्ता 41 से 60, विड़्दा वस्ता 60 वर्स के बाद, तो हल्लोक का आप देख सकते हैं, सभी का मिला जुला लोग है, अनिस जोन से, वो मानते हैं, सहसवकाल 5 जरम से 15 वर्स, फिर बाले वस्ता हम बोलते हैं, 6 से लेके 12 किसवर वस्ता बोलते हैं, 12 से 18, प्रोड वस्ता 18 वर्स के बाद, इसके अलावा दोस्तों कॉलसनिक है, कॉलसनिक का इंपोर्टेंट हैं जिससे कि इनोंने बोला है, गर्बदान से लेके जनतर, जनम पूरुकाल, ठीक, इसके बाद सहसवकाल, जनम से 3-4 सबता तक का सहसव इनोने बोला है कि एक माह से लेके 15 मात है, ठीक, इसके बाद इनोने बोला है, उत्तर सहसवकाल, यानि कि 15 माह से लेकर 30 मा, तो यह आप देख सकते हैं, फ्रॉम कंसेप्शन टू बर्थ, ठीक, इन्फेंसी, अल्ली इंफेंसी, लेट इन्फेंसी, इनके द्वारा कॉलसनिक इसके बाद फिर दोस्तों, पूरे बाले वस्ता, यह बोलता है, धाई वर्थ से लेके 5 वर्थ तक, मद्य बाले वस्ता, 5 वर्थ से लेके 9 वर्थ तक, उत्तर बाले वस्ता, 9 वर्थ से लेके 12 वर्थ तक, किसवरा वस्ता, 12 से लेके 15 वर्थ तक, उत्तर किसवरा वर्थ त फिर बोलता है 15 से लेके 21 वर्षथा तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे इनके द्वारा वर्गी करण किया गया अब दोस्तों कि रिचर्ड बर्डेट है इसके अनुसार मनोविग्यनिक विकास की अवस्था का वर्गी करण साथ अवस्ताओं में दोस्तों प्रवस्ताओं निग्ताओं दोस्तों इनकी विकास का वस्ताओं में सबसे पहले उकाँ जीवित अवस्ताओं यानी की surviving stage, surviving stage क्या होती है दोस्तों वो होती ही जनम से लेके दो वर्स तक, इसमें प्रमुक विसे इस्ता है क्या होती है, मनोदही की आवश्कता ओप्राप्ति के लिए प्रयास करना जिससे वह अपनी आपको जीवीत्वा स्वस्त रख सके, ये इसमें क्या होती है मनुशे की आपकी प्रमुक आवशक्ता होती है कि मनोदहिक आवशक्ताओं की प्राप्ति के लिए प्रयास किया जाता है ठीक है जिससे की अपने आपको जीवी तो सस्त रख सके तो ये क्या होती है अस्तित्त पर रख होती है इसमें मुल्य क्या होगा existence अपने अस्तित्तों को बनाए ठीक है फिर अगला आता है दोस्तों मनुविग्यनिक विकास के वस्ताओं में समनुरूपता ठीक है यानि की confirming stage confirming stage दोस्तों आपके होती है दो से लेके art verse confirming stage में दोस्तों क्या करता है कि आप confirm करना समस्ते मलब कि आप confirm कर पाते है ठीक है या समनुरूपता आप ला पाते है जैसे कि अपने परिवार परिचित और समुदाई के पास रहना जहां आप अपने आपको सुरक्षित और सुरक्षित महसूस करें तो live near his family ठीक है तब basically आप क्या कर पा रहे हैं कि confirm कर पा रहें कि यस यह वो लोग हैं जिनके साथ मैं सुरक्षित और सरच्षित रहेंगे यानि कि निर्भत्व या सुरक्षा की भावना fearless and security इसके बाद अगली आते है दोस्तों विभेद अवस्ता यानि कि differentiation h तो यह आठ से लेके 24 वर्स तक की दोस्तों अवस्ता होती है तो इसमें अपने कौसल और प्रतिबा का विकास और परदस्ति किसी विसेश हमों का अंस बनने ही तू करना यानि कि आप किसी विसेश कौसल और ये मुल्य रहते हैं अगला आगता है दोस्तों आपका आविभाज्य अवस्था यानि कि इंडिविजल स्टेज ये आपके दोस्तों रहते हैं 25 से लेके 49 वर्ज तक इसमें आप अपनी पहचान को इस्थापित करना चाहते हैं और विश्वास और मुल्यांकन पर आधारे जी ठीक है ये चालिस से लेके 49 वर्ज तक इसमें अपनी प्रतिवाओं योगिताओं को अभिवेक्त करना स्वयम को पूर्ण संसाधन वा साधन युक्त बनाना ये आपका किसके अंतरगात आता है ये आपका आत्म सक्रेता के अंतरगात तो इसमें सस्तिनिष्टा इंटिग्र अवस्था बोलते हैं ठीक है इसमें उन लोगों के प्रति सयोग का भाव होना जो आचार विचार वह मुल्य रखते हैं तो ये अभिधान या सयोग के अंतरगत आएगा तो उन लोगों के प्रति सयोग का भाव होना जो समान आचार विचार वह मुल्य रखते हैं तो ये इ जिसमें मुल्य क्या है सामाजिक नियाए तो एक्शन एंड थिंकिंग स्ट्राटेजी फॉर दी वेलफेर ऑफ हमेनिटी एंड नीचर तो यह आपके रिचर्ड बरनेट के अनुसार मनो विग्यानिक विकास की अवस्था का बर्गी करण है सेवन स्टेज़ेज में तो यह था झाल